आज हम आपको हमारे ऑपरेशन थिएटर में ले चलते हैं, जहां हम Shoulder आर्थ्रोस्कोपी किस तरह से की जाती है उसके बारे में आपको जानकारी देंगे। यह हमारा ऑपरेटिंग थिएटर रूम है, जहां पे Shoulder Dislocation के पेशेंट की सर्जरी होने वाली है। इन मरीज़ को काफ़ी बार कंधा उतरने की तकलीफ़ है, काफ़ी टाइम कंधा उतर चुका है और यहाँ पे हम इनको एक लेटरल पोजीशन मतलब हाथ को ऊपर रख के यह सर्जरी परफॉर्म करने जा रहे हैं। देखिए, यह जो सर्जरी होती है यह दूरबीन के माध्यम से की जाती है और दूरबीन को कंधे में डालने के लिए हम छोटे-छोटे पोर्टल्स बनाते हैं। पोर्टल्स मतलब वह स्ट्रक्चर जहां से हमारा दूरबीन कंधे के अंदर जाता है। तो यहाँ पे मैं आपको बताऊंगा कि कहाँ-कहाँ पे और किस तरह के हम पोर्टल्स बनाते हैं जिससे कि यह सर्जरी बिना चीर-फाड़ के संभव हो पाए, बिना किसी इंसिजन के ये सर्जरी संभव हो पाए। इसमें छोटे-छोटे सिर्फ छेद किए जाते हैं और पूरी की पूरी सर्जरी जो है हम सिर्फ दूरबीन के माध्यम से करने में समर्थ होते हैं। तो देखिए, यह आपका कंधा है। इस कंधे पे हम जो मार्क कर रहे हैं वो मार्किंग्स मैं आपको दिखाने जा रहा हूं। और ये जो छोटे-छोटे मार्किंग्स हैं इसमें पीछे की तरफ, कंधे के पीछे की तरफ, आगे की तरफ, साइड में और ऊपर की तरफ भी पोर्टल्स बनाए जाते हैं। जैसा कि मैंने आपको बताया है कि इस पर्टिकुलर, इन पर्टिकुलर मरीज में यह जो इनका कंधा है यह तकरीबन 30 से 40 बार उतर चुका है, जिसके कारण से हमें यह सर्जरी करने की आवश्यकता पड़ रही है। कई बार अगर मरीजों में बोन लॉस अधिक होता है तो यही सर्जरी हम दूरबीन के माध्यम से करने के अलावा उसमें बोन ब्लॉक की सर्जरी, कोराकोइड बोन ग्राफ्ट या फिर इलियाक क्रेस्ट बोन ग्राफ्ट भी ऐड करना पसंद करते हैं। यहाँ पे हम जो हमारे पोर्टल्स मार्क कर रहे हैं उसमें हम एक्रोमियन क्लेविकल मतलब ऊपर की जो कॉलर बोन है, यहाँ जो हमने मार्क कर रखा है ये कॉलर बोन की हड्डी है और उस कॉलर बोन को एक्रोमियन की हड्डी से जोड़ने वाले जॉइंट को एक्रोमियो क्लेविकुलर जॉइंट कहते हैं। और उस जॉइंट के आजू-बाजू हम कई सारे पोर्टल मानते हैं। यहाँ पर जो 4 नंबर का पोर्टल ऊपर की तरफ आपको दिख रहा है ये निवेजियर पोर्टल है। 5 नंबर के पोर्टल्स जो हैं वो सब एक्रोमियल पोर्टल हैं और 2 और 3 नंबर के पोर्टल जो आपको दिख रहे हैं वो एंटीरियर पोर्टल्स हैं। पीछे की तरफ 1 नंबर का पोर्टल होता है जो पोस्टीरियर पोर्टल होता है, जहां से हम अपना काम करना शुरू करते हैं। जैसा कि मैंने आपको बताया कि कई बार अगर कंधा डिसलोकेशन होने की तकलीफ में बोन लॉस अधिक है, मतलब जो हड्डी है उसका घिसाव अधिक हो गया है, तो उन मरीजों में हम आर्थ्रोस्कोपिक Latarjet या तो फिर आर्थ्रोस्कोपिक बोन ब्लॉक सर्जरी भी दूरबीन के माध्यम से फाइबर टेप इंटरनल ब्रेसिंग के द्वारा कर सकते हैं। इस सर्जरी में किसी भी तरह के स्क्रू को डालने की आवश्यकता नहीं होती है और ये कन्वेंशनल स्क्रू Latarjet सर्जरी के मुकाबले काफ़ी बेहतर सर्जरी होती है, क्योंकि ये पूर्णतया दूरबीन के द्वारा करने में हम समर्थ होते हैं। इस सर्जरी में न सिर्फ दर्द कम होता है, अपितु जो पोस्ट ऑप रिजल्ट्स हैं वो भी बेहतर आते हैं और भविष्य में कंधा उतरने की जो संभावना है वह भी काफ़ी कम हो जाती है। हमने इसी जो ये जो आप देख रहे हैं, ये जो लाइव सर्जरी है, इसकी कंप्लीट वीडियो रिकॉर्डिंग भी यूट्यूब पे अवेलेबल है। अगर आप चाहते हैं तो वह लाइव रिकॉर्डिंग भी आप इस उस पे यूट्यूब पे देख सकते हैं, परंतु उसके लिए आपको एज रिस्ट्रिक्टेड मोड ऑन करना होगा, क्योंकि वो लाइव सर्जरी है, उसमें पूरा का पूरा हम किस तरह सर्जरी करते हैं उसके बारे में फुल डिस्क्रिप्शन है। अगर आपको इसके बारे में और कोई भी जानकारी चाहिए तो हम आपको, आप हमको कमेंट बॉक्स में लिख के पूछ सकते हैं। धन्यवाद।